Assalamu alaikum students. I hope that you are fine. This is your own sir, Sir Ameer Ali Chandio. Today I will solve the grammar portion of modal paper or model paper number model test paper number one जो यूनिट 4.6 के बाद दिया गया है जिसका मैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कंप्लीट कर चुका हूँ और उसका कंपोजिशन में मैंने लेटर भी लिखा है एप्लीकेशन भी लिखी है और दो ऐसे भी लिखी है, एक ऐसे रहता है, ठीक है ना? ये 9th की न्यू बुक हम पढ़ रहे हैं, ये वाली न्यू बुक जो है, ठीक है, ये मैं आप लोगों को सॉल्व करके बताऊंगा। Model paper solution grammar portion question six seven eight nine ten eleven twelve और थर्टीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को सॉल्व करके बताऊंगा अभी। ये है Model Test Paper, ठीक है, ये मैं ऑलरेडी सॉल्व करके चुका हूँ जो गलीलियो गैलीली के बारे में है, ठीक है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये सारी सॉल्यूशन मेरी मौजूद है। अच्छा, ये मैं आप लोगों को Grammar Portion आज सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है। हम टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हैं, तो क्वेश्चन ज़्यादा हैं, इस वजह से आप लोगों को मैं क्वेश्चन, अ, आंसर्स जल्दी जल्दी सॉल्व करवा रहा हूँ। अच्छा, rewrite number question number six है Grammar Portion में। Model Test Paper तीन हिस्सों पे डिवाइड है, reading comprehension, grammar portion, composition portion, ठीक है। शायद बोर्ड का पेपर भी ऐसे दे। अच्छा, this one question number six. अच्छा, एक और बात है कि ये पेज नंबर जो है one zero five, one o five page number है, एक सौ पाँच। <coughs> ये है Grammar Portion। Grammar की स्पेलिंग देख लो आप लोग, गलतियाँ ना, गलती ना करें। G R A double M A R, बहुत सारे ई आर लिखते हैं स्टूडेंट्स। अच्छा, question number six, rewrite the following sentences by correcting the punctuation and capitalisation errors. अच्छा, रीराइट हो तो ये इस दोबारा लिखना है आप लोगों को, लाजमी दोबारा लिखना है। ऐसे नहीं कि भाई जहाँ पे पंक्चुएशन की ज़रूरत हो वहाँ पे पंक्चुएशन दो, नहीं, ये रीराइट करना है। रीराइट का मतलब ये दोबारा लिखो, ठीक है। ये सारे जितने भी हैं, चार हैं। नंबर वन है, yes the Sahara desert is a lonely and hot dry place said Fasih. ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ए बी सी डी। मैंने अलहदी अलहदा क्वेश्चन भी लिखे हैं, आंसर भी लिखे हैं यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है। ये, ये दिया गया है ए में, this one, sorry this one A में दिया गया है, ठीक है ना। ये वाला ए में दिया गया है, मैंने आंसर लिखा है, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये देखो। Yes the Sahara desert is a lonely hot and dry place said Fasih. सबसे पहले आप लोग माइंड में लाएं तो ये डायरेक्ट नरेशन है। डायरेक्ट नरेशन दो हिस्सों पे डिवाइड होता है, reporting speech, reported speech. Reporting speech mean कहने वाला। अब रिपोर्टिंग स्पीच ये है सेड फसी, बाकी सारा रिपोर्टेड स्पीच है। जो रिपोर्टिंग रिपोर्टेड स्पीच होगा, जो कहे हुए अल्फाज होंगे किसी के, वो कोटेशन में, मतलब कोट होगा, कोटेशन में इनक्लोज्ड होगा। ये देखिए मैंने, और फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटल में लिखा जाता है, ये भी याद रखें। अच्छा, यस, ये मैंने लिखा है यस, यस के बाद लाजमी कामा आएगी, ठीक है। यस द सहारा डिजर्ट, मैंने सहारा डिजर्ट कैपिटल में क्यों लिखा है? क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है, किसी डिजर्ट का नाम है, मखसूस का, प्रॉपर स्पेशल डिजर्ट है। Is a lonely hot and dry place, उसके बाद मैंने कोटेशन एंड कर दिया। अच्छा, ये मैंने कॉमा दिया है, कॉमा आप लोग दे भी सकते हैं, कॉमा नहीं भी दे सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है। लास्ट में लिखा है सेड फसी, लास्ट में आप फुल स्टॉप। अमेरिकन वाले हैं, कुछ कॉमा देते भी हैं, कुछ कॉमा नहीं भी देते हैं, ठीक है, तो ये लाजमी रखिएगा आप। अच्छा, नंबर सेक बी जो है ये दिस वन, ये समझ में आ गया आप लोगों को, ये डायरेक्ट नरेशन में था इस वजह से, और ये डायरेक्ट नरेशन का अफर्मेटिव सेंटेंस है। अच्छा, ये है डायरेक्ट नरेशन का एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, हुर्रा या hurray, the Khans will invite us next year shouted Akram with joy, ऐसे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे इन्होंने, यहाँ पे कैपिटल आएगा, ये प्रॉपर नाउन है कैपिटल आएगा, खान्स भी प्रॉपर नाउन है कैपिटल आएगा, तो ये कैपिटल में होगा। बाकी आप लोगों में पंक्चुएशन दिखा रहा हूँ, ये डायरेक्ट नरेशन है दोबारा, तो ये पंक्चुएशन में ही होगा, मतलब कोटेशन में ही होगा। हुर्रे, हुर्रे के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लाजमी देना है आप लोगों को, ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ये एक्सक्लेमेशन मार्क है। द खान्स, खान्स जो है ये प्रॉपर नाउन है, खान किसी कबीले का नाम या खान किसी मतलब मखसूस जगह का नाम है, पर्टिकुलर जगह का नाम है, पर्टिकुलर पर्सन्स का नाम है, पर्टिकुलर कबीले का नाम है। Will invite us next year, ये क्वेश्चन इन्वर्टेड कॉमाज ओवर, यहाँ पे कॉमा देना था, मैं आप लोगों को समझाने के लिए मैंने नहीं दिया, कोई मसला नहीं है, कॉमा नहीं भी आता है। Shouted Akram with joy, last में फुल स्टॉप लाजमी देना है, और ए मैंने कैपिटल में लिखा है, देख लें, ठीक है। तो इसमें मैंने कौन कौन सी, पहले पहला अल्फाज कैपिटल में लिखा है, इसको पंक्चुएशन में बंद किया है क्योंकि ये डायरेक्ट नरेशन है, एक्सक्लेमेशन मार्क दिया है क्योंकि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, द खान के कैपिटल में लिखा है क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है। अच्छा, उसके अलावा अकरम भी प्रॉपर नाउन में लिखा है, यहाँ कोटेशन एंड की है, और लास्ट में मैंने फुल स्टॉप दिया है। सी देख लें, I am going, ये देखें यहाँ पे ही गलती है, I am आएगा, वो मैं बता रहा हूँ गलती कौन, ये कैपिटल में आएगा और ये पूरा एम आएगा। Going to plant an apple tree it will be fun said Hanan, ये भी गलती है, एच कैपिटल में नहीं है, प्रॉपर नाउन है। देखो मैंने कैसे लिखा है, ये डायरेक्ट नरेशन है तो ये कोटेशन में इंक्लोज्ड होगा, आई कैपिटल में लिखेंगे, एम अलहदा लिखेंगे, अगर I am साथ लिखेंगे तो यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी देंगे हम लोग। I am going to plant an apple tree full stop, it will, अब ये फुल स्टॉप के बाद दोबारा शुरू हो रहा है सेंटेंस, ये दूसरा सेंटेंस, तो इट भी कैपिटल में, आई भी कैपिटल में आएगा। It will be fun said Hanan, किसने बोला है? हनान ने कहा है, ठीक है, तो हनान भी मैंने कैपिटल में लिखा है। अब ये ये ज़रूरी नहीं है कि कॉमा दें आप लोग, पहले सेमी कॉलन आता था ये और ये आता था, अब तो बाद में अमेरिकन वालों ने कामा कर दिया इसको, अब कामा भी हटा दिया, कॉमा भी हटा दिया उन्होंने। अच्छा, नंबर डी आसिफ, आसिफ की गलती है, कैपिटल में आएगा, प्रॉपर नाउन है। And his friends were having rice, ये हैविंग राइस, ये कॉमा आएगा, ब्रीड, ये सब अलग है, ब्रेड काम आएगा, करी काम आएगा, फ्राइड फिश के बाद भी कॉमा आएगा, एंड नूडल्स फॉर लंच। इन्होंने लंच में क्या क्या चीज़ें खाई है, ये कॉमा में इनक्लोज मतलब हम यूज़ करेंगे। अब ये देखें, आसिफ कैपिटल में लिखा है, and his friends were having rice comma bread comma curry comma fried fried fish comma तली हुई मछली कामा नूडल्स फॉर लंच। देखो ना कहाँ कहाँ पे मैंने कॉमा यूज़ किया है। ये डायरेक्ट नरेशन में नहीं, ये सिंपल सेंटेंस है, लास्ट वाला सेंटेंस जो ये देखें, ठीक है। तो ये जो है सिक्स क्वेश्चन जो है मॉडल पे मॉडल पेपर्स का ऐसे सॉल्व होगा जैसे मैंने आप लोगों को सॉल्व करके बताया है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसकी, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप लोग उसको समझ सकते हैं, देख लें, ठीक है। आ जाए सेवन क्वेश्चन पे। ये सेवन क्वेश्चन जो है ब्लैंक्स है, इसमें आर्टिकल यूज़ करने हैं जहाँ पे नेसेसरी हो। मैंने आर्टिकल यूज़ किए हैं, मैं आप लोगों को समझाता हुआ जा रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। When Lubna got married she move to the United States of America. मैंने यहाँ पे द दिया है, क्यों? क्योंकि किसी भी यूएसए किसी भी नेशन का जो एब्रीवेशन होता है, स्टेट या रिपब्लिक शहर करता है, तो उसके साथ द यूज़ करते हैं हम लोग। The United States of America 15 years later she return to Pakistan with her family and visited, sorry, Lubna America जाती है और 15 साल के बाद अपने गांव आती है, अपने भाई के साथ, brother Isa, full stop, visit करने जाती है। लुबना है टू चिल्ड्रेन, लुबना को दो बेटे थे, a boy and a girl. यहाँ पे अ बॉय मतलब एक बॉय और एक लड़की, ये लाजमी अ लिखना होता है, ठीक है। एन नहीं आएगा क्योंकि अलिफ से स्टार्ट नहीं, वो बाद में समझाऊंगा एक N. And Isa had, sorry, Isa had two boys, Isa को दो बेटे थे, एंड अ गर्ल और एक लड़की थी। यहाँ पे गर्ल्स था, टू गर्ल्स, अगर गर्ल्स लिखे टू लिखते तो यहाँ पे एस लाजमी आती, तो एस नहीं है तो एक लड़की का जिक्र है मतलब। अल्दो द चिल्ड्रेन, ये प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन के साथ हमेशा सॉरी प्रॉपर नाउन के साथ हमेशा हम लोग लेटर मतलब आर्टिकल यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पे करेंगे द, क्योंकि चिल्ड्रेन दोबारा जिक्र हो रहा है, दोबारा बच्चों का, सेम बच्चों का जिक्र आ रहा है। Had never met before except through an email, यहाँ पे एन ईमेल, एक ईमेल के ज़रिए। द टू फैमिलीज, दोनों फैमिलीज, मैंने फिर टू जो है प्रॉपर नाउन है, फिर मैंने द क्यों यूज़ किया है क्योंकि दोबारा फैमिलीज़ का जिक्र हो रहा है, पहले लुबना एंड ईसा का जिक्र हो चुका है, मखसूस फैमिलीज़ हैं। हैड अ ग्रेट टाइम, उनको ए, उनके पास एक बहुत अहम वक्त आ गया, द नहीं आएगा यहाँ पे आ आएगा। द चिल्ड्रेन, फिर द चिल्ड्रेन मैंने दोबारा वही चिल्ड्रन, लुबना के दो बच्चे और ईसा के तीन बच्चे। Played games and the elders, elders जो है द लुबना एंड ईसा की बात हो रही है।
Talked about their family trying to catch up on 15 years news and gossips. ये क्वेश्चन नंबर सेवन मैंने आप लोगों को सॉल्व करके बताया, ठीक है। पहले फिर ब्लैंक में द आएगा क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, कोई मखसूस रियासत है, और उसके बाद दूसरे में अ बॉय अ गर्ल आएगा क्योंकि अब एक लड़की एक लड़के की बात हो रही है। तीसरे में भी अ आएगा, एक लड़की की बात हो रही है। चौथे में द द आएगा क्योंकि चिल्ड्रेन जो है दोबारा जिक्र हो रहा है। पाँचवें में सॉरी द आएगा, पाँचवें की बात हो रही है, पाँचवें द आएगा चिल्ड्रेन की दोबारा जिक्र हो रहे हैं बच्चों के बारे में। दो उसके बेटे ईसा के और तीन ईसा के बेटे, दो उसके, दो तीन, दो बेटे ईसा के, एक बेटी और दो उनके बच्चे। अच्छा, छठे में एन आएगा, ईमेल ई अलिफ से स्टार्ट होता है, लिखेंगे तो इन इसके साथ एन यूज़ होगा। The two families, two families वही फैमिलीज, अ ग्रेट लंच, ठीक है ना, ग्रेट टाइम इसके साथ। द चिल्ड्रेन दोबारा जिक्र हो रहा है, द एल्डर्स दोबारा जिक्र हो रहा है लुबना एंड ईसा का, ठीक है। तो समझ में आ गया आपको सेवन। ये है question number eight, fill in the blanks in the following sentences with words formed by sorry using the suffix ment. ये सफिक्स यूज करने, सफिक्स और प्रीफिक्स मैं समझा, सफिक्स समझा चुका हूँ, प्रीफिक्स भी समझा चुका हूँ मैं। सफिक्स जो पीछे अल्फाज आते हैं, प्रीफिक्स जो पहले अल्फाज आते हैं मॉर्फेम के साथ। मॉर्फेम, दो मॉर्फेम मिलके एक वर्ड बनाते हैं। अच्छा, ment ness al, A L, with one of these words as appropriate sign, treat, kind. ये तीन वर्ड है, एक साइन है और दूसरा ट्रीट है और काइंड है। इन तीनों वर्ड के साथ कुछ ना कुछ यूज, नेस यूज करना है, मेंट यूज करना है या अल यूज करना है, एल यूज करना है। तो कौन से ब्लैंक में कौन सा यूज होगा, ये आप मीनिंग के साथ पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। The employer showed his kindness by giving a big salary rise to raise to all his employees. जो एम्प्लॉयर हैं, जो रखने वाला होता है, उन्होंने काइंडनेस शो की अपनी। यहाँ पे मैंने काइंडनेस यूज़ किया है, काइंड के साथ एन ई एस लगा दिया, ठीक है। They were finally given the signal, यहाँ पे मैंने ए एल सिग्नल यूज़ किया है, to start the construction on the new bridge, ठीक है। दूसरे में सिग्नल आएगा। तीसरे में ही recovered fully after completing his treatment, treat के साथ मैंने मेंट यूज़ किया है। ये देखें क्वेश्चन नंबर एट में पहले में आएगा काइंडनेस, ए में, सेकंड बी में आएगा सिग्नल, सी में आएगा ट्रीटमेंट। ये आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग आराम से समझ में आ जाएगा। अब इसको साथ मिला के पढ़ेंगे तो इसको, ठीक है, आराम से समझ में आ जाएगा। और ये सब प्रीफिक्स बनते हैं। ये मैंने पीछे वर्ड काइंड के साथ नेस यूज़ किया है, सिग्न साइन के साथ अल यूज़ किया है, ट्रीट के साथ मैंने मेंट यूज़ किया है, ठीक है। अच्छा, ये हो गया एट। अब आ जाए नाइन पे। ये नाइन में है प्रीफिक्स। प्रीफिक्स मीन पहले जो अल्फाज आते हैं। अब ये दो तीन वर्ड है यहाँ पे देखें, कंप्लीट, उसके अलावा है ऑनेस्ट और हेल्दी, इन तीनों से पहले प्रीफिक्स यूज़ करने हैं। नंबर ए देख लें, one of our neighbours lost his job because he was dishonest. Honest से पहले मैंने डिस यूज़ किया है, ठीक है, डिसऑनेस्ट नंबर ए में। बी में आएगा वी शुड अवॉइड अनहेल्दी, ये मैंने अनहेल्दी लिखा है, मैंने बाहर भी लिखा है, unhealthy food and exercise regularly so that we remain fit. ये देखें अनहेल्दी। अब बुक सामने रखिएगा तो आपके आप लोगों को आसानी होगी। ये क्वेश्चन नंबर 9 चल रहा है Model Test Paper 1 का, ठीक है, जो, अ, यूनिट 4.8 के बाद हुआ है। अनहेल्दी यूज होगा बी में। सी में our work was still incomplete use होगा, incomplete when the bell rang, जब बेल बज गई तो हमारा काम इनकम्प्लीट था। मैं मीनिंग के साथ नहीं पढ़ रहा हूँ, आसानी से आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। सी में इनकम्प्लीट, ये मॉर्फेम से पहले, मतलब पहले वाला मॉर्फेम जो होता है, जैसे कि इनकम्प्लीट से पहले मैंने इन यूज़ किया यहाँ पे दिस वन, और ऑनेस्ट से पहले मैंने डिस यूज़ किया है, और उसके अलावा ये देखें हेल्दी से पहले मैंने अन यूज़ किया है। अच्छा, change the change the following negative sentences into affirmative and the affirmative into negative. याद रहे जो असर्टिव और डिक्लेरेटिव सेंटेंस उसके अफर्मेटिव नेगेटिव होते हैं, इंटरोगेटिव के भी अफर्मेटिव नेगेटिव होते हैं। सिर्फ इंटरोगेटिव हो वो अफर्मेटिव है, इंटरोगेटिव नेगेटिव हो वो नेगेटिव है। जैसे कि डू आई प्ले क्रिकेट, ये अफर्मेटिव है इसका। Do I not play cricket या do I not eat, do you not eat a meal, ये इसका नेगेटिव है, नॉट यूज हुआ है। ये कुछ जुमले दिए गए हैं, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ करके दिख-, मैंने यहाँ पे किए हैं, इसको नेगेटिव बनाने थे, ठीक है ना। अच्छा ये देखें नंबर ए, ये क्वेश्चन नंबर 10 है, question number 10 page number 106 Model Test Paper चल रहा है हमारा, देख लें आप लोग। Did you give my message to your mother, ये पास्ट सिंपल टेंस है, ये पास्ट सिंपल टेंस है इंटरोगेटिव में, तो इसका नेगेटिव क्या अफर्मेटिव में है, क्योंकि नेगेटिव इसका क्या होगा, did you not give my message to your mother, ठीक है। अच्छा याद रहे इंटरोगेटिव के भी अफर्मेटिव नेगेटिव होते हैं, असर्टिव के और डिक्लेरेटिव के भी अफर्मेटिव नेगेटिव होते हैं। नंबर बी क्वेश्चन नंबर 10 का, I like riding a horse when I go to the beach, ये दो सेंटेंस मिले हुए हैं, तो इसमें पहला वाला सेंटेंस जो है वो नेगेटिव बनाएँगे, दूसरा सेम में रहेंगे। I do not like riding a horse when I go to the beach, ठीक है ना, जब मैं बीच में जाता हूँ तो मैं लाइक नहीं करता हूँ, ये डू नॉट आएगा प्रेजेंट सिंपल टेंस में, ये वाला मतलब नहीं करता हूँ, ता हूँ जिसमें आए वो प्रेजेंट सिंपल टेंस है, उर्दू सेंस। अच्छा आर नॉट, सी देखें, are not you coming to my sister's wedding, तो इसका ये ऑलरेडी नेगेटिव में है, इंटरोगेटिव नेगेटिव में है, इसका अफर्मेटिव हम बनाएँगे, सिर्फ नॉट को ख़त्म करके हम आर यूज़ करेंगे बस। Are you coming to my sister's wedding, ठीक है, ये है अफर्मेटिव इसका। अच्छा number D, turn right at the end of the road, ये ऑलरेडी मतलब ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, इसका नेगेटिव होगा do not turn right at the end of the road, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ई देख लें, इसका लास्ट जो है इसका, they can not cross this river with a boat, without a boat. ये ऑलरेडी नेगेटिव में है, इसका अफर्मेटिव बनाना है, they can cross this river without a boat, ठीक है ना। बिल्कुल आसान है अफर्मेटिव नेगेटिव। बस लोग आप लोग ये माइंड में रखें कि असर्टिव और डिक्लेरेटिव सेंटेंस पांच किस्म होते हैं सेंटेंस के। असर्टिव और डिक्लेरेटिव बयानिया, बयान कोई चीज़ करते हैं हाँ या ना में। इंटरोगेटिव क्वेश्चन पूछते हैं, क्वेश्चन भी, क्वेश्चन के भी दो फॉर्म अफर्मेटिव नेगेटिव हो सकते हैं, ठीक है। उस आपने नहीं पढ़े होंगे लेकिन होंगे। इम्पेरेटिव जिसमें हुक्म, एडवाइस, मश या सजेशन या उसके अलावा रिक्वेस्ट की जाती है, और उसके अलावा एक्सक्लेमेटरी शदीद गम होता है, शदीद खुशी होती है, या ऑप्टेटिव सेंटेंस दुआ या फ़िक्रे जो होते हैं, दुआ देते हैं, मे गॉड ब्लेस यू या may God broke your thirty two, ये कर्स बद दुआ भी दे सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इलेवन चेंज द वॉइस है, <clears throat> ये देखें exercise number eleven change the voice, ये वॉइस में चेंज करना है। मैंने वॉइस आप लोगों को एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस की एक्सरसाइज मैंने सॉल्व करके बताई थी आप लोगों को, लेकिन मैंने वॉइस से समझाया नहीं है। एक लेक्चर दूंगा मैं लाजमी, मैट्रिक वालों के लिए भी 9th वालों के लिए भी, दोनों के लिए वॉइसेस की एक लेक्चर होगा इंशाल्लाह, वो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। नंबर ए इलेवन क्वेश्चन चल रहा है Model Test Paper का, यूनिट फोर पॉइंट, अ, सिक्स के बाद जो है, और पेज नंबर वन ज़ीरो सिक्स की एक्सरसाइजेज चल रही हैं। अच्छा, नंबर ए जो दिया गया है eleven question, algebra was taught to us by Sir Sadiq. ये पास्ट सिंपल टेंस है, ये देखिए मैंने लिखे भी है, तकरीबन तीन सेंटेंसेस के पास्ट सिंपल टेंस में, एक पास्ट परफेक्ट में दिया गया है, ठीक है ना। अलजेब्रा ये देखिए past simple tense active voice है, तो इसका ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में, algebra was taught to us by Sir Sadiq, ये वॉइसेस ऑफ दो हैविंग टू सेंटेंस टू ऑब्जेक्ट, इसमें दो ऑब्जेक्ट हैं उसके वॉइसेस बनाया गया है। इसको दो तरीकों से बनाया जाता है, लेकिन हम इसका बस छोड़े एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस में डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, आप लोगों में ऐसे बता रहा हूँ। Algebra was taught us by sir, taught to us by Sir Sadiq, तो इसका सिंपल होगा Sir Sadiq taught us algebra, ठीक है। टू भी खत्म हो जाएगा इसका, ये वाला भी, बाई भी खत्म हो जाएगा, ठीक है, और ये वॉज भी खत्म हो जाएगा। ये पास्ट सिंपल में सीधा सीधा रखेंगे हम लोग। अच्छा, क्योंकि पास्ट सिंपल के एक्टिव वॉइस के हेल्पिंग वर्ब नहीं होते हैं, पैसिव वॉइस के हेल्पिंग वर्ब होते हैं वाज वर। पास्ट सिंपल में एक्टिव वॉइस में सेकंड फॉर्म यूज होती है, पैसिव वॉइस में हमेशा थर्ड फॉर्म यूज होती है, कोई भी पैसिव वॉइस हो। अच्छा, नंबर बी देख लें आप लोग, this one sorry, Samina gave an impressive presentation. Samina gave an, ये पास्ट सिंपल टेंस है। हमें कैसे पता चला पास्ट सिंपल टेंस है? क्योंकि इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं है और सेकंड फॉर्म यूज हुई है, ठीक है ना। जिसमें हेल्पिंग वर्ब ना हो, सेकंड फॉर्म यूज हो मेन वर्ब की, पास्ट सिंपल में होगा। अच्छा, इसको पैसिव में कैसे करेंगे? पहले ऑब्जेक्ट रखेंगे। ऑब्जेक्ट क्या है इसका? एन इंप्रेसिव प्रेजेंटेशन। और एक्टिव वॉइस के हेल्पिंग वर्ब्स क्या है? प्रेजेंट पास्ट सिंपल के नहीं होते हैं।
पैसिव वॉइस के हेल्पिंग वो वॉज वर, तो इम्प्रेसिव प्रेजेंटेशन सिंगुलर है तो इसके साथ वॉज, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय यूज करेंगे, बाय समीना, समीना समीना में रहेगा। ही she it होगा तो वो चेंज होगा, और दे पर्सनल प्रोनाउंस चेंज होते हैं। Number C, the task was done well by the class, ये पास्ट सिंपल टेंस का है, पैसिव वॉइस में है क्योंकि हेल्पिंग वर्ब यूज़ किए हैं और मेन वर्ब की थर्ड वॉज वर, तो अगर वॉज यूज़ करते तो कंटिन्यूस में I N G form होती है यहाँ पे, सॉरी this one पे, लेकिन ये थर्ड फॉर्म यूज़ है तो पैसिव वॉइस में होगा पास्ट सिंपल का, मैंने लिखा भी है पास्ट सिंपल टेंस या इंडेफिनेट टेंस। अच्छा, द पा-, पहले ये क्या यूज़ करेंगे, ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे, एक्टिव वॉइस में इसको, पैसिव वॉइस में इसको एक्टिव वॉइस में करेंगे। सब्जेक्ट पहले, the class did the task well, अब ये डिड जो है सेकंड फॉर्म है डू की, डन की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है लास्ट डी देखें, दे हैव, ये they have written a letter, ये पास्ट परफ-, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। कैसे पता चला, हैव और हैज जो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की निशानी होती है और main verb third form use होता है हमेशा। तो इसका पैसिव वॉइस क्या होगा, <coughs> a letter has been, active voice के हेल्पिंग होते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के हैज हैव, पैसिव वॉइस के हैव बीन हैज बीन, ठीक है। A letter has been, has been क्यों यूज किया है, क्योंकि ये सिंगुलर है। A letter has been written by them, they किस में चेंज हो जाएगा, देम में। आई किस में होगा, मी में। पैसिव एक्टिव वॉइस पैसिव में ऐसे होता है, ऑब्जेक्टिव के एसोसिएशन ऐसी बन जाती है। आई मी we us you, you में रहता है, ही हिम में, शी हर में, इट इट में रहता है और दे देम में होगा, नाम नाम ही रहेगा, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस करके बताया है, क्वेश्चन नंबर 11 है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसकी, ठीक है। अच्छा, नंबर लास्ट सॉरी, इसके बाद जो है दो सेंटेंस रहते बाकी रहते हैं हमारे 12 और 13। ये सेकंड कंडीशनल सेंटेंसेस जो मैंने 1 पॉइंट आप लोगों को 1.3 जो एक्सरसाइज मैंने आप लोगों को करवाई है यूनिट 1.3 की, वो है conditional sentences. If I became a doctor, अगर मैं डॉक्टर बनता तो ये मैंने बाकी लिखा है। Number A complete the following, ये ब्लैंक दिए थे मैंने ब्लैंक भर दिए हैं। I would serve the nation sincerely, अगर मैं डॉक्टर बनता तो मैं यहाँ पे वुड यूज़ होता है या कुड यूज़ होता है, हम लोग करते हैं इसमें, या वुड यूज़ करें सेकंड कंडीशनल सेंटेंस में, ये पास्ट में होगा, बाकी ये सेकंड जो है वुड में यूज़ होगा सेकंड कंडीशनल सेंटेंस में। I would serve the nation sincerely, अगर मैं डॉक्टर बनता तो कौम की सिंसियरली मतलब सच्चाई से खिदमत करता। बी, अब बी देखें, ये मैंने लिखा है I would serve the nation sincerely. B में क्या होगा, Seema would be sad, comma मैंने दी है, ये कामा लाजमी आता है, देन नहीं, कामा पहले देन यूज़ करते थे, देन ख़त्म कर दिया, कामा यूज़ करते हैं अमेरिकन वाले। Seema, uh, would be sad, Seema sad होती if he declared fail in the exam, ये पास सिम-, पास्ट सिंपल में मैंने यूज़ किया है। अगर उनको डिक्लेयर किया जाता फेल एग्जाम में, अगर एग्जाम में वो फेल, फेल हो जाती तो वो बेचारी उदास हो जाती, लेकिन पास हो गई। If I have enough money I could live happily, अगर मेरे पास ज़्यादा पैसा होता तो मैं खुशी से रह पाता, ठीक है। I have enough money I could live happily, ठीक है।
अच्छा, Javed could became, become a cricketer if he played seriously. Javed cricketer अच्छा बन जाता, बनता अगर वो सही तरीके से खेलता। तो ये मैंने लिखे हैं इफ़ ही प्लेड। यहाँ पे दो जो है आई के मतलब I would second जो है वो दो कंडीशन पहले है, मतलब देख ले मैंने सेंटेंस जो यूज़ किए हैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। I would serve the nation sincerely if he reach declared fail in the exams I could live happily, ठीक है। अच्छा, नंबर लास्ट जो है थर्टीन, थर्टीन सेंटेंस में कैन यूज़ करना है और कुड यूज़ करना है। ये आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। पास्ट में जो यूज़ होता है उसके साथ कुड यूज़ करते हैं, जो प्रेजेंट में यूज़ होता है उसके साथ कैन यूज़ करते हैं। पहले मैं I could speak Balochi quite well, मैं बलोच की अच्छे तरीके से बोल सकता था। When I was a child, जब मैं बच्चा था। But now I can speak only one Urdu, one language Urdu, लेकिन मैं अभी सिर्फ उर्दू बोल सकता हूँ बस, ठीक है। I read, read somewhere that a child can learn to speak five languages at a time. मैंने किसी जगह पे पढ़ा था, ये देखो ना, I read, ये पास्ट में यूज़ हुआ है सेंस में, लेकिन मैंने ये can use क्यों किया है, क्योंकि अगर वो पास्ट में यूज़ हुआ है, भले इनडायरेक्ट नरेशन है, लेकिन ये यूनिवर्सल सेंटेंस है, बच्चा हर वक्त सीख सकता है। यूनिवर्सल सेंटेंस में प्रेजेंट में यूज़ करते हैं, इसलिए मैंने कैन यूज़ किया है, could use नहीं किया है मैंने यहाँ पे। बच्चा एक लैंग्वेज सीख सकता है, मतलब मैंने ये पढ़ा था, बच्चा सीख सकता था नहीं, ये जनरल बच्चे की बात हो रही है, उस बच्चे की नहीं, जनरल बच्चे की बात हो रही है, पूरी दुनिया के बच्चे जितने भी हैं, इसलिए मैंने कैन यूज़ किया है। अच्छा, I wish I could do that now, मुझे मेरी ख्वाहिश है कि मैं भी कर सकूँ उसको। ये वुड जो है, ये है ना, ये मैंने यहाँ पे क्यों यूज़ किया है, मैंने कहा था सिर्फ पास्ट में कुड यूज़ होता है, प्रेजेंट में कैन, लेकिन जिस जिसके साथ विश यूज़ हो ना उसके साथ कुड यूज़ होता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। जिसमें विश यूज़ हो तो उसके साथ बाद में कुड यूज़ होता है। अच्छा, however I think I can manage to learn only one more language, मैं सोचता हूँ कि मैं अभी और लैंग्वेज नाउ, मैं अभी और, अ, सीख लूँ नाउ। देखो नाउ यहाँ पे भी यूज़ हुआ है, नाउ यहाँ पे भी यूज़ हुआ है। मैंने यहाँ पे कुड यूज़ किया है क्योंकि इसके, इससे पहले विश यूज़ हुआ है, लेकिन यहाँ पे मैंने कैन यूज़ किया है, इस पे, इससे पहले विश यूज़ नहीं हुआ, I think use हुआ है, मैं सोचता हूँ। विश यूज़ होता, होप यूज़ होता तो कुड यूज़ करते। Learn five languages easily at the, ठीक है ना। ये पहले में मैंने देख लें, पहले में मैंने कुड यूज़ किया है नंबर थर्टीन में, दूसरे में कैन, तीसरे में कैन, और चौथे में मैंने कुड यूज़ किया है, पांचवें मैंने कैन और छठे में मैंने कैन यूज़ किया है। और मैंने आप लोगों को फिगर एंड फैक्ट्स भी बताए हैं, ठीक है। ये थे हमारा Model Paper Test Paper, अ, जो था, मैंने आप लोगों को सॉल्व क्वेश्चन करके बताए हैं। ये सब कुछ आप लोग इसको एक मरतबा देख सकते हैं दोबारा। सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स मैंने सॉल्व किया, सेवन ये सॉल्व किया, एट सॉल्व किया, और उसके अलावा मैंने ये nine, six, seven, eight sorry दोबारा आ गए, और उसके अलावा मैंने ये, ये भी सॉल्व किए, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, ये क्वेश्चंस मैंने सॉल्व किए हैं।
ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारे सेंटेंसेस सही तरीके से समझ में आ गए होंगे। मैंने रीज़न भी बताए हैं। अगर फिर भी मुझसे कोई गलती हो गई हो तो प्लीज़ आप लोग उसको दुरुस्त कर लीजिएगा और उसको मतलब आप लोग दुरुस्त करके आप लोग खुद मतलब कर सकते हैं सब कुछ। तो मैं मुझसे कुछ इंसान से गलती हो जाती है, ठीक है। और अगर आप लोगों को ये मेरा मेरा वीडियोस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन मेरा हक बनता है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को 9th class, matric class और फर्स्ट ईयर वाली, इंटर वाले क्लास के स्टूडेंट्स से शेयर करें और आप लोग इनको लाइक भी करें। Thank you very much.